नमस्कार दोस्तों, मैं Rohan Sharma हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में मैं कोई Astrological prediction बताने नहीं आया हूं, ना ही आपको कोई ग्रहों की गणनाएं समझाने आया हूं, ना ही किसी भी चीज़ में कोई भविष्यवाणी यहां पर करने आया हूं। आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा गंभीर मुद्दे पर। मुद्दा आप सभी के सामने कॉमन है, कोरोना पर मैं कुछ बातें बताने आया हूं जो कि आज शायद मैंने खुद ने फेस करी है। आप इसको आप बीती बोल सकते हैं, जो कि शायद मेरे ही ऊपर बीती है। दोस्तों, आप कल शाम को ही आ, मेरी कॉलोनी में, इवन जहां पर मैं रहता हूं, मेरे ठीक आ, चार घर छोड़ के एक घर में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो हालांकि उनकी गलती थी, वो परसों के दिन आ, कहीं कार में बैठ के आराम से घूमने गए थे और उसके बाद नेक्स्ट डे उनको कोरोना हुआ। तो उनकी एक गलती थी जिसकी उन्हें तो सज़ा मिल रही है। It means that the family is divided now. जो कोरोना पेशेंट है वो हॉस्पिटल में अलग हैं और पूरी फैमिली घर में लॉक है। ये आप सभी के घर पे, आप सभी के आसपास में, आप सभी की सोसाइटी के आसपास कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति बनी हुई है। दूसरी चीज़, कोरोना का जब कोई पेशेंट पाया जाता है तो सिर्फ वो सफ़र नहीं करता। ये मुझे खुद महसूस हुआ जब मैंने अपनी आंखों से देखा कि हो क्या रहा है। कोरोना का अगर कोई पेशेंट है तो सबसे पहले वो सफ़र कर रहा है, पर उसके साथ साथ उसका पूरा परिवार सफ़र कर रहा है। उसका पूरा परिवार अपने घर में बंद है, ना उसको कुछ मिल पा रहा है, ना उसे कोई सपोर्ट कर पा रहा है, ना उसे कोई सब्जी, दूध या कुछ भी मटेरियल पहुंच पा रहा है, ना ही किसी भी तरह से कोई नेबर सपोर्ट उसे मिल पा रहा है। हम इंडिया में रहते हैं और बेसिकली हमारे यहाँ पे दो रूल या दो चीज़ें बहुत ज़्यादा फेमस है। पहला, अतिथि देवो भव, और दूसरा, जब कोई काम नहीं आता तो सबसे पहला काम करता है पड़ोसी। मतलब किसी से बने ना बने, पड़ोसी से ज़रूर बनाए रखें। आज वो स्थिति है कि आप शायद ये देखेंगे कि फैमिली मेंबर तक हमारे सगे नहीं है और पड़ोसी भी हमारे सगे नहीं है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा गंभीर विषय है कि इस बीमारी ने हमें इस हद तक पहुंचा दिया है कि हम शायद एक दूसरे की मदद तक नहीं कर पा रहे। इसके अलावा और क्या हुआ वो मैं आपको बताता हूं। सावन का महीना चल रहा है, आप सभी को पता है, और मेरे सावन के व्रत चल रहे हैं। मैं एवरीडे सावन के फास्ट कर रहा हूं और रोज सुबह साढ़े छह बजे शिवजी के मंदिर में पूजा करने जाता हूं। तो मंदिर जो है वो मेरे घर से थोड़ा सा दूर है। तो यहाँ पर जब मैं आज भी सुबह रेगुलर अपने नियम के हिसाब से जब मैं आज सुबह वापस वहाँ पर मंदिर करने मंदिर में पूजा करने के लिए पहुंचा, तब वहाँ के पुजारी जी मुझे कहते हैं कि आपके घर के बिल्कुल पास में ही कोरोना पेशेंट है, तो इसीलिए कल से आप पूजा करने न पधारें और 8 से 10 दिन तक आप अपने घर पर ही रहें, आप पूजा करने न आएं। ये एक बहुत ही बड़ा अजीब सा दृश्य था मेरे लिए कि आप कैसे कोई इस तरह से बोल सकता है।
बट ठीक है, वातावरण ही ऐसा चल रहा है तो इसीलिए ना तो आर्ग्यूमेंट किया जा सकता है, ना ही उन्हें समझाया जा सकता है कि क्या वो कहना चाह रहे हैं और वो क्या कह रहे हैं, और शायद उन्होंने कहते कहते कोई गलती ना कर दी। तो मैंने अपनी पूजा खत्म करी और मैं सीधा अपने घर वापस आ गया। सो ये डिफरेंस है दोस्तों कि हम क्या गलतियां कर रहे हैं या हम क्या कर रहे हैं। आ, उनके घर के आसपास के चार ब्लॉकों को बिल्कुल ब्लॉक कर दिया है। It means कि उनका घर, साथ ही हमारा घर और हमसे आगे वाला घर, मतलब कि पूरा एक ब्लॉक सेक्शन है जिसे ब्लॉक कर दिया गया है। It means कि we also can not go out now and we also can not do anything now. तो एक कोरोना पेशेंट के चक्कर में एक आदमी या एक परिवार ना सफर करके एक पूरी सोसाइटी सफर करती है। ऐसे ही कुछ और भी केसेस मेरे सामने आए, मुंबई के कुछ स्पेशली केसेस हैं जहां पर लोग कॉलोनीज में बंद हैं, अपनी अपनी सोसाइटी में बंद हैं, वो अपने घर से क्या अपनी कॉलोनी से बाहर नहीं निकल पा रहे। और जब भी बाहर जाते हैं तो एक सर्टिफिकेट, एक टेस्ट का रिपोर्ट, बहुत सारी प्रोसेस से उन्हें निकलना पड़ता है। पर एट द एंड प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम सिर्फ इतनी सी कि हम अपनों से भी दूर हो रहे हैं, हम अपने पड़ोसियों से दूर हो रहे हैं। और ऐसा ही एक और केस मेरे सामने आया जब ऐसी ही एक पड़ोस की सोसाइटी में एक आदमी को कोरोना हुआ था एंड उसने अपने घर से जब पड़ोसियों से हेल्प मांगी तो पड़ोसियों ने हेल्प करने मना कर दिया। आज वो स्थिति हो गई कि वो आदमी कोरोना से पॉजिटिव था, उससे नेगेटिव हो गया, अपने घर आ चुका है। जब वो अपने घर आ रहा था तो जो हॉस्पिटल वाले थे उन्होंने उनका स्वागत किया, तालियां बजा के, फूल दिखा के, रोजेस देके, बुके देके उन्होंने उनका स्वागत किया। और जब वो अपने घर पहुंचे तो शायद पड़ोसियों ने बिल्कुल अपोजिट उनका व्यवहार किया। और यही एक रीजन बना है कि वो अपना घर तक बेचने को आज तैयार हो चुके हैं। उनके घर के बाहर बोर्ड लगा हुआ है कि ये मकान बिकाऊ है और मैं हम ये मकान बेच बेच के छोड़ना छोड़ के जाना चाहते हैं। जब मेरी उनसे फ़ोन पे बात हुई तब उन्होंने मुझे ये कहानी बताई कि मेरे साथ इस तरह से हुआ है और इस कारण से अब मैं इस सोसाइटी में, इस घर के आसपास रहना नहीं चाहता। इंसान अंदर से ही इतना ज़्यादा टूट रहा है कि उसे ये नहीं समझ में आ रहा है कि वो क्या एक्सप्रेस करे। आप जब इमोशन से टूट जाएंगे तो आप किसी का सपोर्ट मांग ही नहीं पाएंगे और आप अकेले हो जाएंगे, और अकेलेपन में आपको होगा डिप्रेशन, और ये डिप्रेशन आपको कहीं ना कहीं ज़्यादा परेशान करेगा। तो इसीलिए दोस्तों हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इंसान ही इंसान की मदद कर सकता है, फिर चाहे उसे कोरोना हुआ है या कोरोना नहीं हुआ है। एक डॉक्टर भी एक इंसान है जो कि हमारी मदद कर रहा है, और एक पेशेंट भी इंसान है जो कि उस डॉक्टर की मदद ले रहा है। समय खराब आता है और समय सबका खराब आता है, और समय आज खराब है तो मतलब कल अच्छा होगा ही होगा। एक छोटे से खराब समय के पीछे आप अपनों से रिश्ता ना तोड़ें, आप अपनों से रिश्ता ना बिगाड़ें, आप अपने पड़ोसियों से रिश्ता ना तोड़ें, उनसे रिश्ता ना बिगाड़ें, और आप सभी के प्रति एक सहानुभूति रखें, एक संवेदनशीलता हमेशा रखें।
नहीं तो फिर होगा क्या कि हम अपनों के ही दुश्मन बन जाएंगे और हम अकेले ही हो जाएंगे, और अगर अकेले हो गए तो अकेला आदमी इस संसार में नहीं चल सकता है। कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड़ पर आपको भी किसी न किसी की मदद की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो इसीलिए ये एक लड़ाई है, ये एक जंग है, और एक लड़ाई में अकेला सिपाही नहीं चल सकता, उसे पूरी सेना की जरूरत पड़ती है। तो इसीलिए हम सब अगर मिलके सपोर्ट करेंगे तो हम इस, इस बीमारी की लड़ाई में जीत पाएंगे। कोरोना से हमको ही हमें अपने आप को बचाना है। जैसे कि उन्होंने गलती करी, आराम से बैठ के घूमने निकल गए, वो ना करें। प्लीज थोड़ा सा प्रिकॉशंस रखें और प्रॉपर प्रिकॉशंस रखें। आपके परिवार में आपके छोटे-छोटे बच्चे होंगे, उनका डर आपको लगा रहेगा, आपके कारण उनको ना हो, इसका विशेष ध्यान रखें। आप अपना ध्यान रखें और उनका ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें, ताकि आप एटलीस्ट उस लेवल पे रह पाएंगे कि आप जरूरत पड़ने पर किसी और की मदद कर पाएंगे। जिसे भी कोरोना है उससे आप दूर ना भागें, एटलीस्ट उसकी कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से मदद करने की कोशिश जरूर करें। मदद करने वाले के पास हजार रास्ते निकल जाएंगे, पर जो बिल्कुल नहीं चाहता वो चाह के भी मदद नहीं कर पाएगा। इसीलिए किसी के प्रति बुरा बर्ताव न रखें, किसी के लिए बुरा बुरी भावना न रखें, ऐसा बिल्कुल भी ना करें जिससे कि आप खुद शर्मिंदा हो जाएं कुछ दिनों बाद और आप एक अच्छा रिश्ता खो दें। इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। माफ़ी चाहूँगा अगर मैंने किसी भी तरह से कोई गलत वर्ड यूज़ किया हो या आपकी किसी भी भावना को ठेस पहुंचाया हो। मेरा उद्देश्य था कि जो आप बीती मैंने देखी है वो मैं आप लोगों तक पहुंचा दूं। इसके अलावा वीडियो को प्लीज़ लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को पहुंचाते रहिए। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप मुझसे एस्ट्रोलॉजिकली कोई कंसल्टेशन चाहते हैं और आप मुझसे बात करना चाहते हैं, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, आप मुझे यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।